Hey guys, welcome to my channel AZAD COUTURE. Guys, ये वीडियो फर फैब्रिक के ऊपर है। मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे हम फर फैब्रिक का टेक्सचर क्रिएट कर सकते हैं, कैसे हम फर की rendering कर सकते हैं और बहुत ही इजी वे में सिखाऊंगी मैं आपको। आप भी इजीली ड्रॉ कर सकेंगे fur. So let's start. So आप देख सकते हैं कि जो फर कोट है उसकी सिलुएट मैंने ऑलरेडी ड्रॉ कर रखी है pencil से और मैंने बहुत ही ज़्यादा लाइट pencil यूज़ करके सिलुएट ड्रॉ करी है। सो, आपको भी जब सिलुएट ड्रॉ करनी है, जो आपने फर गारमेंट शो करना है, उसकी सिलुएट बहुत ही लाइट रखेंगे हम। फिर हम इसमें कलर अप्लाई करेंगे और बहुत ही लाइट कलर अप्लाई करेंगे। बेस कलर को हम लाइट रखेंगे। जैसे मैंने अपने कोट में पर्पल कलर शो करना है तो मैंने यहाँ पे पर्पल से भी लाइट कलर लिया है, लाइट पर्पल कलर मैंने लिया है बेस के लिए। और अगर आपके पास staedtlers नहीं है तो आप वाटर कलर्स या पोस्टर कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं। कलर अप्लाई करने के बाद हम इस पर water अप्लाई कर देंगे। water अप्लाई करने से बहुत ही ज़्यादा स्मूथ इफेक्ट आता है, इसीलिए मैं प्रेफर करती हूँ कि staedtlers ही यूज़ करूँ, क्योंकि अगर हम पोस्टर कलर्स भी यूज़ करते हैं तो उसको बहुत ही ज़्यादा लाइट करना पड़ता है हमें पानी मिला के। सो, अगर आपके पास staedtlers हैं तो प्रेफरेबली आप staedtlers ही यूज़ करें। सो गाइज, water को हम ड्राई होने देते हैं। water ड्राई होने के बाद जो हमारी सिलुएट है, जो pencil लाइंस हमने लगाई थी, उसको हम इरेज कर देंगे। आप कोशिश करना स्टार्टिंग में ही pencil लाइंस को लाइट रखना। फॉर the next step हम डार्क कलर लेंगे, बेस कलर से डार्क कलर सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैंने पर्पल कलर का कोट शो करना है, सो मैंने प्रॉपर पर्पल कलर लिया है यहाँ पे और उससे हम लाइंस लगानी स्टार्ट करेंगे। फर का टेक्सचर शो करने के लिए हमें लाइंस लगानी है, क्योंकि फ़र की जो लुक आनी है वो लाइंस के थ्रू ही आनी है। बहुत ही सॉफ्ट मैनर में, स्मूथ मैनर में, प्यार से आराम से हमने लाइंस लगानी है, क्योंकि फ़र वैसे ही बहुत सॉफ्ट होती है। सो, जब हम illustration में भी उसको शो कर रहे हैं तो वो लगनी चाहिए कि वो सॉफ्ट है। सो, आप बहुत ही आराम आराम से प्यार के साथ लाइंस लगाना। और जो मैं लाइंस लगा रही हूँ उसकी जो डायरेक्शन है that is vertically. मैं नीचे की तरफ वर्टिकली लाइंस लगा रही हूँ, क्योंकि जो गारमेंट की फॉल है वो इस तरह से है। गारमेंट फॉल कर रहा है, बिल्कुल स्ट्रेट फॉल कर रहा है और वर्टिकल डायरेक्शन में फॉल कर रहा है। सो, हमें डायरेक्शन का ध्यान रखते हुए लाइंस लगानी है। अगर आपका पोज ऐसा है जैसे फिगर का जो हैंड है वो ऊपर की तरफ है, तो आपको लाइंस जो है वो उस डायरेक्शन के साथ आपको मोल्ड करनी पड़ेंगी। जिस डायरेक्शन में आपकी सिल्वर जा रही है उस डायरेक्शन में आपको फर की जो लाइंस है वो मोल्ड करनी पड़ेंगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
और बहुत ही सॉफ्ट मैनर में हम लाइंस लगा लेंगे। छोटी छोटी लाइंस लगानी है और ये भी नहीं कि एक ही बार में लंबी लंबी लाइंस लगा दी और काम ख़त्म, ऐसे भी नहीं करना। सो पेशेंस के साथ हम सॉफ्ट मैनर में लाइंस लगा लेंगे। और जो हमारी लाइंस हैं उनको हमें सिलुएट से भी बाहर निकालना है क्योंकि तभी रियल लुक आएगी फ़र की। सो, इसलिए मैंने जो pencil लाइंस थी सिलुएट की वो मैंने इरेज करा दी, क्योंकि फ़र होती ऐसे है कि जो हेयर हैं वो बाहर को भी निकले होते हैं। सो वो हमें illustration में शो भी करना है, तो हम सिलुएट से थोड़ा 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 बाहर निकालेंगे लाइंस को, बहुत ही हल्का सा। इसके लिए आप शार्प pencil यूज़ करेंगे, लाइंस मार्क करने के लिए हमें शार्प pencil यूज़ करनी है। सो थोड़े थोड़े टाइम बाद pencil को शार्प कर लें ताकि जो लाइंस हैं वो बिल्कुल क्लियरली विजिबल हों। कोट की जो हेमलाइन है, जो अंदर की तरफ फोल्डेड पोर्शन है, आप देख रहे हैं उसमें भी मैं लाइंस के थ्रू ही फ़र का टेक्सचर शो कर रही हूँ। सो कहीं पे भी आपने फ़र का टेक्सचर शो करना है, बस लाइंस के थ्रू वो शो होगा। फिर हम सेम pencil कलर से थोड़ी और डार्क शेडोज़ अप्लाई करेंगे। आप देख रहे हैं मैं अप्लाई कर रही हूँ, कहीं कहीं पे ज़्यादा नहीं भरना हमें, बहुत ही कम जगह पे कहीं कहीं पे जहाँ पे हमें लगता है हमने शेडो शो करनी है वहाँ पे हम सेम pencil कलर यूज़ करेंगे जिस pencil कलर से हमने पहले फ़र का टेक्सचर क्रिएट किया, लाइंस लगाई जो फ़र की, उसी pencil कलर से हम शेडोज़ ऐड कर देंगे। और जो आपने फोल्ड्स मार्क करने हैं कहीं पे तो वो भी हम मार्क करेंगे। कहीं पे हमने गारमेंट में कोई फीचर्स हाईलाइट करने हैं तो वो भी हम इस स्टेप में करेंगे। लास्ट में मैं और डार्क शेडोज़ ऐड करने के लिए मैं ब्लैक pencil कलर यूज़ कर रही हूँ और इससे भी मैं थोड़े बहुत फीचर्स हाईलाइट कर लूँगी, थोड़े फोल्ड्स मार्क कर लूँगी, जहाँ पे मेरे को डार्क शेडो शो करनी है वो शो करूँगी मैं। और ब्लैक कलर मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि जो मेरा बेस कलर है वो ऑलरेडी थोड़ा डार्क है, पर्पल कलर है, सो उसके साथ जो ब्लैक है वो ब्लेंड हो जाएगा। बट अगर आपका बेस कलर लाइट है, कोई पेस्टल शेड है, पिंक है, कोई भी लाइट कलर है, सो आपको ब्लैक कलर नहीं यूज़ करना।
आपको जो आपके कलर से, जो आपका गारमेंट का कलर है उससे रिलेटेड डार्क कलर यूज़ करना है। और जो भी डार्क कलर हम यूज़ करेंगे उसके बाद उसको हम बेस कलर से ब्लेंड भी करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे ब्लैक अप्लाई किया है तो मैं साथ के साथ पर्पल कलर के साथ उसको ब्लेंड कर रही हूँ ताकि वो ऑड ना लगे। और ब्लेंड भी हम लाइंस की फॉर्म में ही करेंगे, अदरवाइज़ जो फ़र की लुक है वो ख़राब हो जाएगी। जो इनसाइड पोर्शन है कोट का, मैं उसमें भी कलर ऐड कर रही हूँ और मैंने इसमें सेम कलर ही रखा है, मैंने कलर चेंज नहीं किया। आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। और पर्पल कलर से ही मैं शेडिंग भी कर रही हूँ। So guys, here is the final look of the illustration. और आप देख सकते हैं कि फ़र कोट की जो लुक है वो कितनी रियलिस्टिक आई है और आपने देखा कितना इजी भी था फर फैब्रिक की rendering करना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Make sure to hit the like and subscribe button. Thanks for watching.